गाइज लाल सिंग चड़ा एक रीमेक फिल्म है बट गाइज मैंने एक शॉट वीडियो में एक्स्प्लेइन गिया था कि रीमेक बनाना कोई गलत बात नहीं है पस जरूरत है तो एक अच्छे से अक्टर की और एक अच्छे से डारेक्टर की जो कि ओरिजिनल फिल्म पे साथ ए जिये कहां देखेंगे लाल सिंग चंड़ा के दधर कार्गिल वेर्ट देखेंगे तो गई ऑय्च यह पूरी डिफ्रेंच एक्से पीरिएंट नहीं के बाद बी हैक नपनी एक फिल्म पूरा एक नहीं इक्सपिरिय titre चे लिए नहीं के बूल यही की एक वाइगा मिग अ तो तो आमिर khान की लास्ट फिल्म थगज ऑफ हिंडूसतान निहाई थी पकाई निहाई थी बोरिंग फिल्म थी, अगर इस फिल्म को साइड में रखा जाए तो आमिर खान की सारी की सारी फिल्म बहुत लाजवाब फिल्म्स है, मतलब उनकी फिल्म्स PK, दंगल, 3 Idiots, इन सब फिल्मों के आसपास भी कोई फिल्म नहीं है, मतलब ये बात तो एकदम डिफिनिटली मानना परेगा, कि आमिर खान बहुत ही एक्ट्रा ओर्डिनरी टाइप की फिल्म बनाते है, जो कि देख के बहुत जादा मज़ा जाथ, ये बात तो कहना ही परेगा कि आमिर खान एक बहुत ही विजनरी इंसान है, काफी बहतरी फिल्म्स वो बनाते है, जो कि मैसेज के साथ होती है, इंटर्टेन्मेंट तो भर गया होता है, इसके बाद ट्रेंड चल रहा है, बोई कॉट लाल इंडियन नहीं है, मतलब कोई लॉजिक नहीं है, मतलब अगर अगर अपने दिमाग से कचरा वाला दिमाग हटा के, अगर अगर नॉमल तरीके से सोचो, और आख बंकर की बाद सोचो, किसी भी एंगल से आपको यह नहीं लगा कि आमिर खान हो या अक्षे कुमार हो या कित बाइस है ना तो आपको यह चीज समझ में आएगा ही नहीं इस लॉजिक पर बॉइकॉट करना फिल्म को यह निहाईती बखवास सी बादा, जैसे भी बॉइकॉट का तमाशा हमेसा से चलता है, बॉइकॉट दंगल, बॉइकॉट पीके तो उसका रिजरल देख लो ना भी पीके और दंगल का बॉक्स ओफिस चेक कर लो, समझ में आ जागा कि बॉइकॉट से फिल्म सिर्फ प्रमोट होती है, और भी ज़्यादा प्रमोशन मिलता है, कोई फेल नहीं होता जिनको मूवी देखना है, अगर मूवी में दम है तो अगर आमिर खान ने जस्टिस किया है लाल सिंग चड्ड़ा में, फॉरेस्ट जंग के साथ, तो भाई ओडियंस दबा के जाएगी, और मेरे हिसाब से मेरा ये अनुमान है कि शायद जस्टिस किया होगा, बहुत कम चांसे है कि जस्टिस नहीं किया हो फिल्म के साथ, तो मैं तो यह समझता हूग यार, यह फिल् लाल सिंग चड्ड़ा मेरे हिसाब से, मैं गलत भी हूँ, अगर फिल्म अच्छी है, ब्लॉक्बस्टर होगी, और अगर भाई, आपको बता दू, यह फिल्म अपने राइट्स बेच बेच के सिर्फ हजार करोर कमा चुकी है, मतलब हजार करोर घर में आ चुके हैं, सिर्फ अपने राइट्स बेच बेच, कितना भी बॉयकट कर लो, यह फिल्म अलेडी हिट है, सूपर हिट हो चुके है, ब्लॉक्बस्टर है, हजार करोर अलेडी राइट्स बेच कर आ चुके है, मतलब म्यूजिक राइट्स, पता नहीं, फ्लाना धिमागा राइट्स, OTT राइट अगर दम हुआ, तो यह फिल्म ब्लॉक्बस्टर होगी, आमिर खान की सारी फिल्म के रिकॉर्ड तोर देगा, क्योंकि जो इंसिदेंट्स जिस तरीके से इस फिल्म में दिखाया जाएगा, वो काफी लाजवाब होने वाले है, मतलब कारगील, और भी बहुत सारे इंसिद नहीं करते, कुछ और दिखाना चाहते हैं, आप उससे कुछ और मतलब निकाल लेता हो, बुरे माने लग जाते हो, बकवास सी बात हो, उनका इंटेंशन ऐसा बिल्कुल भी नहीं रहता, अब यह मत बोला कि तुझे कैसा पता, इंटेंशन ऐसा बिल्कुल नहीं रहता, इत तो फिल्म फ्लॉप हो जाएगी, छोड़ा से वीडियो था, या शायद थोरा से लंबा वीडियो था, बट जैसा भी वीडियो था, अगर अच्छा लगा तो सब्सक्राइब, जरूर करना यार, चैनल को जल्दी यल्दी ग्रो करना, बहुत बरा चैनल बनाना, तो मिलते है जल्दी